तो आपकी दावेदारी क्या सुनिश्चित है, क्या सुनिश्चित माने और क्या सुर्जेवाला साब आपको लगता है कि वो आपके लिए सिफारिश करेंगे? जो आपने देख लिया कि इनने भारती जनता पारिटी एदेख ने खुद लिख कर दिया कि डेट बढ़ेनी चाहिए, वहाँ साल में जो कुछ नहीं कर सके वो दस दिन का इंतिजार करें, मैं तो नहीं मानता, यह हर से भी भर कर लिया राम राम नमसकार, हरियाना तक देख रहे हैं आप, सोनिया मेरा नाम है, इस समय मैं कहूं कि मैं पूंडरी विधानसबाद सीट कवर कर रही हूँ, आज आपको एक ऐसे नेता से मुखाटिब कराने वाले हैं, जिनका नाम आपने पूंडरी के राजनितिक पन्नों में भी आ सकते हैं, यहां पर मैं बात कर रही हूँ, सत्विर भाना साब की, सर एक बार तो जरा अपनी जर्नी बता दे, राजनिती की शुरुवात बता दे और पीछे जो मैं तस्वीर देख रही हूँ, वो है रनदीब सुर्जेवाला साब की, इसके पीछे का भी कुछ कहानी हो, कोई स्टोरी हो, वो भी बता दे, सबसे पहले दे मैं, सोन्या जी, यह पुंडरी हलके में पहुंच़े पर मैं आपका स्वागत करता हूं, आपके चैनल का भी में स्वागत करता हूं, बेंट जी मैंने जो मेरे राजनिती शुरुवात की, मेरे हलके में मेरे साथियों जो मुझे कहा कि आपने सेवा करनी है, तो हलके की पूरी सेवा करो, आप चुनाओ लड़ो, विधान से बका, आप चुनाओ लड़ो, विधान से बका, पैमिली बैगराउंड ज़रा बताएं आपका, एक चोटे से, किसान परवार, मजदूर परवार से, मैं आया हूं, मेर पिता जी भी मजदूर थे, किसान थे, मेरे दादा जी भी एक मजदूर किसान थे, और मैं ने पूरी आप किया, पर शुरुवात की, विपार की, ऋपर बर जला, तो हलके वासी मेरे साथी, मेरे दोस्त, सब इक या चाहणे लगे, कि आपके परवार में सेवा भाव है, तो मैंने निर्दली चुनाओ लड़ा था उस समय अधिया तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि जनता मुझे आशिरवाद देड़ना चाहती है हलका मुझे चाहता है हलका चाहता है क्यों कोई आशा साथ ही आए जो हलके की स्यवा करें तो मैंने मेरे आगे एक चैलेंज जो हल पार्टी को चुनों किस नेता को चुनों उस से मैं मेरी प्रिक्षा की घड़ी थी मैंने देखना था कि मैंने अमले नहीं मैंने तो सिर्फ सेवा चाहिए और सिवा किस माध्यम से किस नेता के साथ हो सकती है कुण सच्चा नेता है पार्टी कुण सी अच्छी है तो मैंने स खोड़ी गुन देखें तो इस्वास करते आप स्वाल्थ करते हैं कि अगेश्धी बिडाने के वो कोशिज करते है पहली मूलाकात में मैंने विश्वास हो गया अगर मैं किसी को मेरे राजनिति गूर्ण गुरु गर् फिर आप Congress जोईन करते हैं चोदिर नदीप शुर्जेवाला जी ने 2017 में 21 सप्रायल को रहूल गांदी जी के पास Congress Party जोईन कर आई और उसी दिन से मैंने Congress Party जोईन करने के बाद Congress Party का परचार और प्रसाज शुरू कर दिया जब आपने जोईनिंग की Congress तो तब रहूल गांदी जी साथ थे राहूल गांदी जी अध्यक्स थे अब जब राहूल गांदी जी के साथ मने Party जोईन की यहां बहुत से टोट करें कि आपने Party के जोईन गल्त कर ली डूब देजाजों मैठ गी मुझे पता था कि रहूल गांदी क्या है रहूल गांदी एक युवाओं को आगे लाने वाड़े जो अमारे नेता है तो रहूल गांदी जी वही राहूल गांदी जी आज है जो पूरे भारत की यात्रा करके Party को उठाया जो नेता जो साती ये कहते थे कि आप डूबते जाज में चड़ गए आज वही नेता हमारी Party में जिसको डूबता जाज गायते तो वही बैठने के लिए त्यार है वह सोच रहे कज सी हमाई इस जाज में बिठाए ये राहूल गांदी की मेनत और हमारे अधेने चोदरी नि करते हैं उसके बाद फिर कॉंग्रेस की टिकेट पर चुनाव लड़ते हैं जब मैंने पार्टी जुआइन की और मेहनत की मेहनत करने के बाद हलके से एक वाज आई कि अब की बार सत्विर्भाना को मोका देना चाहिए तो कॉंग्रेस पार्टी की टिकेट मिली चोदरी जो 2014 में हैं कांग्रेस पार्टी पूरे हरियाने में सबसे निच्चे थी मतर 3522 वोट उसको मिले दे मेरे आगे एक बहुती कठीन घड़ी थी जो कांग्रेस पार्टी इतने निच्चे थी उसको साथ वोट मांगना उसको उठाना यहां कांग्रेस पार्टी यहां कोई गरा सबी साथियों ने मेरे साथ लाग करके मेहनत की और पचित्र पार का नहरा जो भारतिय जन्ता पार्टी लगा रही थी उसकी भी यहां से जमान जबत हुई और जो कांग्रेस पार्टी 2014 में सबसे निचे पार्टी थी हमारे पुंडरी हलके में वो दो जार उन्नीस में सबसे उपर में कांग्रेस पार्टी यहां से रही सदे ठाई जार के करीब वोट मैंने मिले और मैं सेकिंड पोजिशन पर रहा हूं क्योंकि जो यहां का विधायक जो बना है उसने इमोशनल कार्ट खेल दिया बड़े-बड़े आंसुभाय रोया जो जनता सहें नहीं कर सके जो जनता अपने दिल पर ले गए कि अब की बार तो हमने रंदीर गोलन को वोट देनी चाहिए यही कार्ण था मेरा पिछले जुनाव हारने का लेकिन मैंने हार नहीं माननी जो मेरी पार्टी नंबर एक पर रही 24 में आपने फिर आवेदन दे दिया अचा हर सीट से मैं कहूं कि कॉंग्रेस के पास बड़ा टफ चैलेंज है कि एक सीट से तकरीवन साथ आठ तीन चार इस तरह के कैंडिडेट हैं तो आपकी दावेदारी क्या सुनिश्चित है क्या सुनिश्चित माने और क्या अबतार महिनत की मैं किसान और मजदूर का बेटा हूं अगर किसान की भसल मर जाती है और घुबराता नहीं फिर करता है फिर मरती है फिर करता है मैंने फिर परियास किया तो उसी दिन से मैंने लोगों के सुख में दुख में करोना कालो जब करोना काल में जो सार जीतने मिन अपने घर में बैठे दुब के मैंने हलके की सेवा करी करोना काल में में गाओं में गया चिड़काओ किया सोडियम हपकोलराइट दुआई का कि सैनिटाइजर मास्क ऑक्सिजन स्लेंडर कि जनता के बीच में रहा मैंने कोई घबराट नहीं कि मुझे भी करोना हुआ जनता के आशिरवाद से में ठीक हो गया तो जब किसानों का तीन काड़कानों के खिलाब जब कांग्रेस पार्टी ने सबसे पहले खिती बिचाओ यात्रा पेवे में पंजाब से रावल गांदी जी आए उसका पेवे में मैं सहसे योजक था तो वहां में सेंकड़ों ट्रेक्टों के साथ हमने तीन काड़कानों के खिलाब लड़ाई लड़ी जब किसानों ने तेरा महिने लगातार धर्ना परदर्शन दिल्ली में रखा और यहां जब हर्याने में मेरे जीले में चाहती त्रमोड हो चाह पुंडरी वड़ा चोक हो चाह पाई वड़ा चोक हो मैंने वहां धर्ना परदर्शन लगातार किसानों के साथ रहा और यही कारण है कि जो भी कांग्रेस पार्टी ने मेरी जुम्मेवारी लगाई चहव कांग्रेस पार्टी ने तिन काड़े कारणों खिलाब किसानों के हस्त अकसर करवाई मैंने हर गाउं से रिजिफ्टर लगा करके 20,000 किसानों के साइन करवाई जो भी कांग्रेस पार्टी ने मेरी जुम्मेवारी लगाई मैंने वो जुम्मेवारी पर में खरा उत्रा अब रही बात जो एमपी का चुनाओ था यह चुनाओ मैंने खुद अबना चुनाओ समझ करकर लड़ा है यहां जब 2014 का चुनाओ था उसके बाद 2019 का चुनाओ हुआ 2019 के चुनाओ में कांग्रेस पार्टी में मैं था यहां से MP का MP जो लड़ा था वो निर्मल सिंग थे कांग्रेस पार्टी के उससे मैं तो 24,000 उसको वोट मिले थे मेरे को 28 मिले से डे 28 उसके बाद ये दूसरा चैलेंज मेरे लिए था अलके में चुनाओ लड़ने का जब ये गठबंदन का परत्यासी आया है दाक्टर सुल गुपता जी तो मेरे परियाश से और मेरे साथियों के परियाश से यहां की बार में 55,000 वोट में यहां से जीती तो नहीं लेकिन 55,000 वोट हमें मिले जो 54,000 का अंतर था मातर 11,000 का अंतर रह गया पिछले बार जब वीजेपी और कांग्रेश के कैंड़ेट में एंपी में 54,000 का अंतर था यहां से उसको उसको ठतर जार वोट मिले थे एंपी को हमारे बारे को 24,000 वोट मिले दे लेकिन अब की बार उसको मात्रम 56,000 वोट मिले है हमको 45,000 वोट मिले है यह फैंसला कम रहे गया लेकिन विधान सभा में यही 45,000 शैट अजार से उपर वोट होगी तो मेरा दावा यही है जो भी कांग्रेस पार्टी ने मेरी जिम्मवारी लगाई मैं उस अब यह बताएं कि जैसे सुर्जेवाला साब है वो 2019 में खुद भी चुना भार गए थे तो क्या अब यह माने कि उनके फेस का उनकी राजनीती का इतना दबदबा है कि वो अब उनके जो जो हिस्से के जो कैंडिडेट है यानि उनके जो सपोर्ट कर रही है आप जैसे जो केंडिडेट है वो भी जीत सकेंगे उनका चहरा कुछ पावरफुल साबित होगा उनके हिस्से के वोट आपको ट्रांसफर हो गया मिलेंगे जो चोदिर नदीप सिंग सुर्जेवाला जी अब कॉर्णरेस पार्टी के मांस चीव है राजय सभा के मेंबर भी है और हुमारा एरिया उसको चाहता भी है कि सब ही चाहते कि हमारे एक्सेत्र का कोई ऐसा नेता है जो इसे एक्सेत्र का विकास करें जब चोदेर नदीप सिंग सुर्जेवाले जी के आशिरवास जैसे एक ग्रीब प्रिवार में जनमें तो उन्ने आशल लगाई है कि हमें बट्रिकेट म किसान और मजदूर और गरीव के बेटे को हम राजनिती में कैसे लाए तो उनका फैंसला था कि सर्वे की रिपोर्ट हम सर्वे करवाया जाए जनता का सर्वे जनता जिसको चाहेगी अम उसको राजनिती में लाएंगे इस्षेदारी देंगे तो यही एक कारण था कि किसान औ और गरीब का बच्चा एक सर्वे द्वारा जा सकता है वैसे सिपारश से तो नहीं जाएगा लेकिन सर्वे में यहां जब सर्वे हुआ मेरा अंदाज है कि लग बग 70% सर्वे यह आपके इस भाई का सत्विर भाना का यहां से पुंडरी हलके से गया है और 30% में सभी जो भी म कीरने लगदार सिराव 15 वार बत करने और इस वरदरी को अपनी मा समझता हो वह णकर कारणा कि और गार्मने मेरे साथ के द्वारा की गई मेंद से अज यह मुझे फल मिलने जा रहा है और मुझे आशार विश्वास है कि कांग्रेस पार्टी मेरी इस मेहनत पर मोर लगाएगी और यहां पर मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस के भी इसमाने बहन जी यहां तो कोई मुकाबला है यह नहीं क्योंकि जब चेतर पार का नारा था भारतिय जिनता पार्टी का उस समय हमातर 20,000 कुछ वोट मिले थे और उसकी जमान जब तो ही थी अब तो कोई कांग्रेस पार्टी के अलावा बीजेपी पार्टी कोई चाहता है नहीं बीजेपी के जो आपने देख लिया कि इनने भारती जनता पार्टी के एदेख ने खुद लिख के दिया कि डेट बढ़ेनी चाहिए का समय आएगा और जब लोग मत करेंगे तो यहां से मेरे सबसे भारती जनता पार्टी का सबसे नीचे होगा बहुत शुक्रिया इस बाचीत के लिए और जब हम कहें कि टिक टोक अवितरन हो जाएगा और जब रिजल्ट भी आ जाएंगे हम ये दो बार इन से मुलाकात करे पहली बार जब या फिर हम ये कहें जब लिस्ट आ जाएगी इनका नाम आ जाएगा बहुत सारे सवाल तब पूछेंगे और जब रिजल्ट आ जाएगा इनका दावा कितना सच रहा उस पर भी हम बात करेंगे तो दरखवास मेरी आप से कि समय दीजेगा हमें बहुत बहु अब कोईल कैमरे के पीछे है और सामने मैं हूँ बहुत बहुत शुक्रिया इस बाचीत को सुनने के लिए राम राम